हे गाइज असलाम वालेकुम मैं हूं सुहेला आप देख रहे हैं सुहेला की रसोई आज हम बनाएंगे मटनी स्टू पांच पियाज ले लेंगे तेन टमाटर चार पांच मिल्च दोद रखके टुकड़े बारीक चॉप कर लेंगे सब अच्छे से चॉप करके रख लेंगे एक कटोरी हरा धनिया चॉप कर लेंगे स्टार्ट करते हैं यह है कुछ खड़े गरम मसाले आठ हरी लाई ची साथ आठ लॉंग एक बड़ी लाई ची दो लाल मिर्च सूखी दो सिनिमम इस्टिक एक स्पून धनिया एक स्पून जीरा आठ काली मिर्च यह सब ले लिया चल एक प्याज ब्राउन कर लेंगे अच्चे से ब्राउन करेंगे कुछ मसाले गिरेंगे दो पत्ते के टेज बाद की इनको भी ब्राउन करेंगे और यह मसाले जो हमने निकाल लेते एड करेंगे गोल्डन ब्राउन करेंगे सीमाच पर करेंगे ब्राउन हाफ के जी हमने मटन लिया है अच्छे से वाश करके रख लिया था इसको भी फ्राई करेंगे इसी में मटन को वाइट होने तक भुनेंगे अच्छे से कच्ची समेल निकलने तक भुनाई करेंगे इससे बहुंट टेस्टी और IMAZING दुनाई करने तरह गोश्ट को पहले भुनाई करने से बुनाई कर लेगे अच्छे से एक इस्पून कुटी लाल मिल्च आड़ करेंगे मिक्स कर लेगे एक स्पून नमक गेरेंगे, टेस्ट ओ कोडिंग सोल्ट, एक स्पून लाल मिर्च, एक स्पून हल्दी, एक स्पून पिसावा धनिया, एड़ करके अच्छे से मिक्स करेंगे, एक स्पून गेरेंगे, लसन का पेस्ट, एड़ कर लिया, थोड़ा सा पानी डालके, मसाला लग करेंगे इसको गोष्ट को गला लेंगे अच्छे से गलाने के बाद बुनाई करेंगे फिर से गोष्ट में थोड़ी कमी है कसर है टैंडर निया भी हुआ पूरा एटी परसेंट कुक हुआ है थोड़ा बुनाई करते रहेंगे यह हमने जो प्यास टमाटर अधरक हरीमेश डालेंगे फ्रेंड्स इसका अपना पानी यह खुद अपना पानी चोड़ेंगे प्यास टमाटर असको सीम पे ढखके पकाएंगे बुनाई करते रहेंगे बुनाई करते इतना करेंगे ओल सेपरेट हो जाए और प्यास सॉफ्ट हो जाए प्यास टमाटर सब सॉफ्ट हो ज पूस्क्राइब एंड शेयर कीजिए और वैल आइकन दबाना बिर्कुल न भूलें और इसके सामा करी इंग्रेडियन्स डिस्क्रिप्शन में हैं चैक कर लेना दूसरी वीडियो के भी लिंक्स डिस्क्रिप्शन में हैं वीडियो पसंद है लाव